कुछ जानकारी बच्चों के बुखार के बारे में दे रहे हैं हमारे शरीर का सुब का नॉर्मल तापमान 98.8 फेरनिट डिगरी होता है जब भी बच्चे को बुखार है, एसा लगने पर उसे कितना बुखार है यह थर्मामिटर से नापने के बाद ही बुखार की दवा दिनी चाहिए कई बार बच्चे का शरीर कपाल बिना बुखार भी गरम लगता है खास कर रात को गर्मी के मौसम में बच्चा जब ज़्यादा रोता है तब उसे ज़्यादा कपड़े में बांध के रखा है या बड़े बच्चे को ज़्यादा कपड़े पेनाये जाते हैं तब और बच्चा जब खेल कर वापस आता है तब बच्चों का नॉर्मल तापमान बड़ों की नॉर्मल तापमान से ज़्यादा रहता है यदि हमें अपने हाथ को बच्चे का शरीर गरम लगता है पर थर्मोमेटर दिखाता है कि बच्चे का शरीर का तापमान नॉर्मल है तो हमें विश्वास थर्मोमेटर पर ही रखना चाहिए यदि बुखार 101 डिग्री फेरनिट से ज़्यादा हो तो बच्चे का बदन पानी से पहुँच सकते हैं पर पानी नलका होना चाहिए थंडा फ्रीज का कभी भी नहीं उसका पूरा बदन पहुँचे सिर्फ कपाल ही नहीं और जब बच्चे को पहुँचा जाए उस समय पंखा बंद रखे जब भी बच्चे को बुखार आया है तब उसका स्तनपान जारी रखना चाहिए उस समय उसे पानी, फल, फल का रस, नारियल पानी, सूप जैसे लिक्विड ज़्यादा पिलाए पच्चने में आसान हो ऐसा खाना खिलाना चाहिए जैसे दाल, चावल, खिश्री, दलिया बुखार के समय बच्चे को कम कपड़े पहनाए पतले और सूती कपड़े पर ध्यान रखे जब भी बच्चे को बुखार आए, तब बुखार कितना है उसका चार्ट बनाकर लिख कर रखिए क्योंकि कई बार बुखार कितना है यह बताते समय 101.7 बुखार को 117 और 100.8 बुखार को 108 बुखार बताने की गलती हो जाती है लिखे हुए चार्ट पर एक नजर डालने पर भी कुछी सेकंड में बुखार किस तरह कम ज़ादा हो रहा है यह तुरंट समझ में आ जाता है बुखार की दवा जब बुखार है तब भी ही दे और जितने दिन बुखार है उतने ही दिनों दे बिमार बच्चा खाली पेट हो तो भी बुखार की पेरासिटामोल नाम की दवा बच्चे को पिलाई जा सकती है कई बच्चे बुखार के समय कम खाना खाते हैं बुखार में भी बच्चे को स्नान करा सकते हैं, उसे AC में भी सुलाया जा सकता है बुखार आने पर बच्चे को बुखार कम करने की पेरासिटामल नाम की दवा आप अपने आप भी दे सकते हो अब यह समझते हैं किन बच्चों को बुखार आने पर तुरंत अस्पताल ले आना चाहिए बच्चा ठीक लगता हो तो भी हर तीन मेने से छोटे बच्चों को बुखार आने पर अस्पताल तुरंत ले आना चाहिए यदि बुखार थंड लगकर आता हो 103 डिग्री फेरनिट से ज़्यादा वुखार हो वुखार तीन दिन से ज़्यादा दिन चला वुखार के साथ शरीर पर दाने दिखाई देते हो बच्चे को आंकडी आती हो उसकी सांस तेज गती से चलती हो बच्चा दूद नहीं पीता हो पेशाप कम करता हो तो उसे तुरंट अस्पताल लेकर आएं बारिश के मौसम में बुखार आने पर सभी बच्चों को तुरंट दिखाना चाहिए और उस समय उसकी खुनकी जाच की जरूरत ज़्यादा होती है क्योंकि अपने देश में बारिश के समय बुखार के साथ आने वाली बिमारियां बहुत ज़्यादा होती है जो जानलेवा हो सकती है बुखार कोई भी वज़े से हो बुखार कम होने के बाद यदि बच्चा सुस्त दिखता हो या कम खिलता हो तो भी बिना देरी किये उसे दिखाने लेकर आना चाहिए